समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान और पूर्व सपा नेता अमर सिंह के बीच विवाद दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है। अमर सिंह ने जब से सपा से किनारा किया है, तभी से वो आजम खान पर अटैकिंग मोड में है। लखनऊ के गोमतीनगर थाने में अमर सिंह ने आजम खान के खिलाफ FIR दर्ज कराई है। बता दें कि अमर सिंह ने आजम खान पर गंभीर आरोप लगाए थे कि आजम खान ने उनकी बेटी पर तेजाब डालने जैसी आपराधिक बात कही थी, जिस कारण अमर सिंह ने दिल्ली से लखनऊ तक की FIR यात्रा निकाली और फिर लखनऊ पहुँचने के बाद अमर सिंह ने आजम खान के खिलाफ FIR दर्ज की। FIR यात्रा निकाली गई। उत्तर प्रदेश के लखनऊ के गोमतीनगर थाने में मुकदमा दर्ज कराया गया। बेटी पर तेजाब डालने की बात पर यह मुकदमा दर्ज कराया गया। वहीं आजम खान के खिलाफ अमर सिंह ने ये मामला दर्ज कराया है और अमर सिंह का कहना है कि उनकी बेटी पर तेजाब डालने की बात कही थी, जिसके चलते ये मुकदमा दर्ज कराया गया है। गोमती थाने में ये मुकदमा दर्ज कराया गया है। बेटी पर तेजाब डालने की बात पर अमर सिंह नाराज हो गए और उन्होंने आजम खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। दिल्ली से लखनऊ तक FIR यात्रा निकाली गई, जिसके बाद ये कार्रवाई दिल्ली आकर की गई। गोमतीनगर थाने में ये मामला दर्ज कराया गया। बेटी पर तेजाब डालने की बात पर ये मुकदमा दर्ज कराया गया है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आजम खान के खिलाफ अमर सिंह ने ये मामला दर्ज कराया है। दिल्ली से लखनऊ तक की FIR यात्रा भी निकाली गई और आजम खान के खिलाफ FIR दर्ज करवाई गई है। गोमतीनगर थाने में ये FIR दर्ज कराई गई है। बेटी पर तेजाब डालने की बात पर मुकदमा दर्ज कराया गया है। आजम खान के खिलाफ अमर सिंह नाराज हो गए और जिसके बाद उन्होंने FIR दर्ज कर दी। बता दें कि आजम खान ने अमर सिंह की बेटी पर तेजाब डालने की बात कही थी, जिसके बाद उन्होंने अब FIR दर्ज कर दिया है आजम खान के खिलाफ।